हिंदु धर्वें की पुरानों में कई पसु एम पक्षियों को पोजनिये माना गया है ये पसु पक्षि तेवी देवताओं की फाहन के रूप में स्रिष्ट माना जाते हैं सास्त्रों के अनुसार इन पसु पक्षियों का हमारे घर पर आना एक पीछिस प्रकार का संकेत्य माना जाता है इसके पीछे सास्त्री और बेग्यानिक दोनों कारक हैं सास्त्रों के अनुसर कुछ बीसी इस प्रकार के पसुपक्षी मातावरन में उपस्ति सकरात्मक औरजा की किर्णों को मेंसूस करते हैं और उसी सकरात्मक औरजा का पीठा करते हुए विविविद अस्थानों पर जाते हैं जैसे हमारा मन्दिर में जाने पर प्रसंद्र होता है उसी प्रकार सी इन पसुपक्षियों को सकरात्मक औरजा वाले अस्थानों पर जाने पर प्रसंद्र होती है और यही कारण है कि वे ऐसे घरों में ही जाते हैं जहां का वातावरन सुध और पवित्र हो इसलिए वास्तु सास्तर में कहा जाता है कि घर को सदे हुई स्वक्ष और पवित्र रखना चाहिए कभी कभी हम घर पर बैठने वाले पसुपक्षियों से भी जान सकती हैं कि उस घर में रहने वाले मनुश्यों का सभाव कैसा है घर पर अगर सुपक्षी आकर बैठती है तो इससे पता चलता है कि उस घर में अच्चे सभाव के और सत्गुन वाले लोग रहते हैं और यदि उस घर पर सदा ही असुपक्षी किरे मकौरे देखाई देते हैं तो समझ लेना चाहिए कि उस घर के लोग नकरात्मक प्रविर्ती के और दुष्ट सभाव के हैं आज के इस वीडियों में हम जानेंगे कुछ ऐसे ही किरो और जानवरों के बारे में चिनका घर पर आना हमें कई महते पुन संकेत देता है वेदों में और पुरानों में ऐसे कई चीजों का वारों में वन्नक किया गया है जिनके घर पर आने से सुव असुव लक्षन पर कट होते हैं जिनें कभी दुरलक्ष नहीं करना चाहिए तो चली जान लेती हैं विभित कीटो को तथा जानवरों द्वारा मिलने वाले भैपतेपुन संकेतों के बारे में सबसे पहला है चुछुंदर दोस्तो चुछुंदर का घर में होना बहुत सुभ होता है वास्तु और जोतिस के मुताबे के जिस घर में चुचुन्दर रहता है वहां मालक्षमी का बास होता है इसके अलावा चुचुन्दर यदि किसी भी विक्टी के चारो और भूम जाए तो समझ ले कि उसे जल्दी ही बहुत बड़ा फायदा होने वाला है यदि धिवाली की राद किसी विक्टी चुचुन्दर दिख जाए तो उसकी किसमत खुलना तय है उसे अप्रतियासित पैसा और खोब तरक्की मिलती है यदि चुचुन्दर घर के चारो तरब चकर लगा ले तो उस घर की विपति टल जाती है और कई मुसीविते खत्म हो जा हो जता है घर में जादा संख्या में चुगो की मौजुद्गीं घर के लोगों की बुद्धिके भिनास और नकरात्मक सोच के कारक बनता है चुगों का घर पर आना असुव तो होता ही है इस 다양한 में रोक तथा बिमारिया फैलाने का काम करते हैं यह घर के वातावरण को तूस लिखतित बनाते हैं चुय घर में होने से धन का कर्ष मढ़ने की संभावना होती है साथ ही यह घर में होने से आपका बहुत बड़ा नुखसान भी कर सकती एं आपके वस्रतता किताबों को खराब कर ढालते हैं इसलिए चुहों का घर पर होना असु भी नहीं, नुक्सान दायक भी होता है। अचानक घर में चुहों का आगमन होना किसी असु घटना का भी संकेत माना जाता है। दिसरी है मधुमकाई। दोस्तों ऐसा कहा जाता है कि मधुमकाई खराब किस्मत और गरीवी को नियोता देती है। इसलिए इसे अपने घर से हटा देने में ही भलाई है। घर पर मधुमकाई का च्चता होना भी असु इस्तु माल जाता है। चौथी चीज है मकरी के जाले वास्तु के द्रिष्टी से घर में मकरी का जाला लगना अच्छा नहीं माना जाता है यह दुर्भा के पूर्ण घटनाओं का संकेत देता है इसलिए घर में कहीं पर भी मकरी के जाला दिखते ही उसे तुरन थटा दे मकरी का जाला आपके जीव संकेत भी माना जाता है इसका तातपर यह है कि आपको बहुत ही चल्द कोई सुब समाचार मिलनी वाला है पितली के बार-बार घर में दिखाई देना किसी बहुत ती सुब घटना का संकेत माना गया है पितलिया रंग भिरंगी होती है ये आपके जीवन में खुसियों के रंग भड़ने के लिए ही घर में आती है इसलिए गलती से भी इस जीव को नुकसान नहीं पहुचाना चाहिए कितली जीनी अतनी खुसुरत होती है आपकी जीवन में उतनी ही अधिक खुसिया आती है छटा जीव है भारा घर में काले रंग का भारा आना सुब संकेत है पर आया है भौरा भर पर आने के बाद से आपके जीवन में अच्छे समय की सुरुवात हो सकती है सात्वा जीव है बिच्छू कहते हैं कि सपने में बिच्छू दिखाई दे तो समझो कि आप पर कोई संकट आने वाला है जिस घर में बिच्छू तता बनाकर बाहर जाते आठवी है चीटियां अगर आपके घर में काली चीटिया आ रही है और खुस हो जाईए दरासल माना जाता है कि ऐसा होने पर भविस्ते में आपकी सुक्सांती में प्रिधी होने वाली है वही काली चीटियों को आपके एस्परे के बढ़ने से भी चूरा जाता है काली इनों में आपके सची धन में प्रिधी होने वाली है वेक्टि के आर्थिक सिती अच्छी होने जा रही है काली चीटिया बहुत इक सुक वाली चीजों के लिए सुब है नवा जीव है घोंगा सास्त्रों के अनुसार घर में घोंगे का अचानक से निकलना अत्वा घर के दि उमीद हैं कि आपको यह चनकारी अच्छी रगी होगी वीडियो तो फीडियो को लाइक करें कॉमेंट बॉक्स में जैल अश्रीमाता लिखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें धनिमा दोस्तों